मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन कर लूँ और अगर भारतिय जन्ता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में ED द्वारा मुझे गिरफतार कर लिया जाएगा लोकसभा चुनाव से पहले वो आमादमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफतार करने वाले हैं भारतिय जन्ता पार्टी को ये बताना चाहती हूँ कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अर्विंद केजरी वाल के सिपाही हैं अब भारतिय जन्ता पार्टी को लगता है कि आम आदनी पार्टी के टॉप चार लीडर्स को गिरफतार करना काफी नहीं था मुझे ये बताया गया कि आने वाले कुछी दिनों में मेरे पर्सनल रेजिदेंस पे एडी की रेड होगी मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे ये कहा गया कि या तो मैं भारतिय जन्ता पार्टी जॉइन करलू अपना पुलिटिकल करियर बढ़ा लू और अगर भारतिय जन्ता पार्टी नहीं जॉइन करी तो आने वाले एक महीने में एडी द्वारा मुझे गिरफतार कर लिया जाएगा ये एक मेरे बहुत करीबी विक्ति के माध्यम से मुझे बताया गया उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतिय जनता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुछलना चाते हैं खतम करना चाते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीश नेतरित्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया पहले सतेंद्र जैन जी की गिरफतारी हुई फिर मनीश सिसोदिया जी की गिरफतारी हुई फिर संजे सिंग जी की गिरफतारी हुई और अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरिवाल जी को भी गिरफतार कर लिया गया है अब भारतिय जनता पार्टी का ये इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफ्तार करने वाले हैं वो मुझे गिरफ्तार करेंगे वो सौरभ भादवाज को गिरफ्तार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड़ा को गिरफ्तार करेंगे भारतिय जंता पार्टी ने ये उम्मीद करी थी कि अर्विंद केजरिवार जी की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी, आम आदमी पार्टी तूट जाएगी, आम आदमी पार्टी का मुराल दाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी senior leadership जेल में हैं हिरासत में हैं लेकिन संडे की राम लीला मैदान की rally के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आएं पिछले 10 दिन से आम आदमी पार्टी के सडक पर चल रहे संघर्ष के बाद अब भारतिय जनता पार्टी को लगता है कि आम आदनी पार्टी के टॉप चार leaders को गिरफतार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरभ भादवाज को जेल में डाला जाएगा दुर्गेश प घर में एडी की रेड होगी मेरे रिष्टेदारों मेरे परिवारवालों के घर में रेड होगी उसके बाद हम सब लोगों को समंस बहजे जाएगे और समंस कि कुछ ही समय बार हमें गिरफतार किया जाएगा मैं आज इस मंच के माध्यम से भारतिय जंता पार्टी को ये बताना चाहती हूँ कि हम आपकी धंकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अरविंद केजरीवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंग के चेले हैं जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता हर विधायक हर कारेकरता में आखरी सांस तक बची है तो हम अरविंद केजरीवाल जी के नित्रित्व में इस देश को बचाने के लिए इस देश के सम्विधान को बचाने के लिए इस देश के लोगों को एक बहतर जिंदगी देने के लिए काम करते रहेंगे आप चाहे एक एक आदमी को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक विधायक को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक कारेकरता को उठा के जेल में डालो आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगां दसों और लोग अर्विन केजरिवाल जी की इस लड़ाई को लड़ने के लिए सामने आए